बीपीएससी के माध्यम से बिहार में हो रही शिक्षक भर्ती के लिए जारी नोटिफिकेशन और नियमावली 2023 में साफ तौर पर मेंशन किया गया है कि शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने के लिए अभ्यर्थियों को तीन बार केवल मौका दिया जाएगा। अब अभ्यर्थी इस बात को लेकर के कंफ्यूज हैं कि ये तीन ATTEMPT कैसे काउंट किया जाएगा, क्या ये पद वाइज काउंट होगा या फिर अगर एक नोटिफिकेशन में तीन अलग अलग स्तर के शिक्षक के लिए पद हैं और अगर एक अभ्यर्थी तीनों में आवेदन कर देता है तो क्या वो एक बार काउंट माना जाएगा या फिर तीन बार काउंट मान लिया जाएगा। इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जो भी तीन ATTEMPT दिया गया है वो पद वाइज दिया गया है, यानी कि मान लीजिए आप प्राइमरी में अप्लाई करते हैं तो आपका एक ATTEMPT खत्म हो गया, ठीक है। अगर आप टीजीटी में अप्लाई करते हैं तो आपका एक ATTEMPT टीजीटी में काउंट होगा। अगर आप पीजीटी में अप्लाई करते हैं तो एक ATTEMPT पीजीटी में काउंट होगा। इसको आप ऐसे समझिए, मान लीजिए बीपीएससी के माध्यम से कभी भविष्य में जाकर के केवल प्राइमरी के लिए वैकेंसी आती है, तो ये कैसे संभव है कि प्राइमरी का आपने ATTEMPT दिया और टीजीटी में वो काउंट होने लगेगा। मान लीजिए आपको कभी मौका ही नहीं मिला टीजीटी की परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए और आप एलिजिबिलिटी रखते हैं और कभी मान लीजिए भर्ती नहीं आई, केवल प्राइमरी की भर्ती आई तीन बार और तीनों बार आपने ATTEMPT खत्म कर लिया, तो क्या बिना ATTEMPT मिले आपको टीजीटी से बाहर निकाल दिया जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा। नियम यह है कि आपको जितने भी स्तर के पद हैं उन स्तर के पदों में तीन बार ATTEMPT करने का मौका मिलेगा, यानी कि प्राइमरी में तीन बार, टीजीटी में तीन बार, पीजीटी में तीन बार, या फिर अलग स्तर के शिक्षक के पद निकाले जाते हैं अपर प्राइमरी या फिर जिस भी स्तर के, अगर आप एलिजिबल होते हैं तो सब में आपको तीन तीन ATTEMPT दिया जाएगा, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। अब मान लीजिए कोई एक अभ्यर्थी है जो कि इस समय भर्ती आई हुई है, मान लीजिए वो तीनों स्तर में अप्लाई करता है, जैसे अपर प्राइमरी, टीजीटी और पीजीटी में, तो उस अभ्यर्थी का अपर प्राइमरी में एक बार काउंट होगा और अगर टीजीटी में पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो एक ATTEMPT टीजीटी में काउंट हो गया और पीजीटी में भी पहली बार कर रहे हैं तो ये पहला ATTEMPT आपका काउंट हो जाएगा। और मान लीजिए आपने पिछली भर्ती में भी किया था तो पिछली भर्ती में तो प्राइमरी का था और टीजीटी पीजीटी का था, अपर प्राइमरी का तो था नहीं, तो अपर प्राइमरी में अभी आपका ये पहला ATTEMPT माना जाएगा क्योंकि पहली बार आप अप्लाई किए हैं इस बार, ठीक है। और टीजीटी में अगर आपने पिछली बार भी किया था और इस बार भी कर दिया तो टीजीटी में दूसरा ATTEMPT माना जाएगा, और पीजीटी में मान लीजिए पिछले बार भी किया था और इस बार भी कर दिया तो पीजीटी में दूसरा ATTEMPT माना, माना जाएगा। यानी कि हर स्तर के शिक्षक के पद के लिए अलग अलग तीन ATTEMPT डिसाइड किया गया है। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।